आज हमारे पास आया है ओप्पो का A18, जिसमें एंड्रॉयड वर्जन तेरह है। इसका FRP यानी गूगल आईडी हम भूल चुके हैं, तो इसको किस प्रकार से बाईपास करते हैं, एकदम इजी सा ट्रिक है। तो सबसे पहले हमें इसको एक वाईफाई से कनेक्ट कर लेना है। इसमें देखिए हम वाईफाई एक नॉर्मल कनेक्ट कर लेते हैं, वाईफाई को कनेक्ट कर लेना है। उसके बाद में देखिए यहाँ पे गूगल आईडी लॉक है, आगे नहीं बढ़ रहा है, स्किप नहीं हो रहा है, तो इसके लिए वाईफाई कनेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद में पूरा प्रोसेस इस वीडियो में बताऊंगा, एकदम इजी सा प्रोसेस है, नॉर्मल सा प्रोसेस है, आपको बस पूरा फॉलो कर देना है। वाईफाई कनेक्ट कर लिया है। इसके बाद में जो वाईफाई कनेक्ट है उसके आगे आई बटन है, वहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। ये देखिए सबसे ऊपर देखिए आई बटन है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद में यहाँ पर क्यू आर पर क्लिक कर देना है। नीचे लिखा हुआ है नियर बाई, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद में नीचे लिखा हुआ है टर्न ऑन, यहाँ पर आपको वापस क्लिक कर देना है। ये टर्न ऑन पर क्लिक कर देना है। नीड हेल्प, यहाँ पर क्लिक कर देना है। इस प्रकार से ओपन हो जाएगा मोबाइल। उसके बाद में सबसे ऊपर थ्री डॉट है, थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है। शेयर आर्टिकल पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में हमें मैसेज पर जाना है। यहाँ देखिए मैसेज लिखा हुआ है, मैसेजेज, यहाँ पर क्लिक कर देना है। न्यू मैसेज पर वापस क्लिक कर देना है। इसके बाद में डायल करना है वन वन टू यानी एक सौ बारह, वन वन टू डायल करना है। सेंड टू वन वन टू यहाँ पर क्लिक कर देना है। नीचे एक यू आर एल आएगा, इसको आपको पूरा डिलीट कर देना है। इसको पूरा डिलीट कर दिया है। यहाँ पर टाइप करना है W W W dot YouTube dot com, ये वाला यू आर एल लिखना है और सेंड बटन पर क्लिक कर देना है। सेंड पर क्लिक करते ही इस प्रकार से यू आर एल आएगा। इस यू आर एल पर वापस आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपका YouTube ओपन हो जाएगा। ये देखिए हमारा YouTube ओपन हो गया है। अलाउ कर देना है। YouTube ओपन होने के बाद सबसे ऊपर इस आइकन पर क्लिक कर देना है। इस आइकन पर क्लिक कर देना है, सेटिंग पर जाना है और नीचे लिखा हुआ है अबाउट, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। अबाउट पर क्लिक करने के बाद YouTube टर्म्स ऑफ सर्विस, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। आपका मोबाइल का क्रोम ब्राउज़र ओपन हो जाएगा। इसके बाद में यूज़ विदाउट अकाउंट, यहाँ पर क्लिक कर देना है। Not now पर क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर सर्च वाले में वी एन रोम bypass, इस वेबसाइट को सर्च कर देना है, वी एन रोम bypass. ये देखिए यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। सबसे ऊपर वाली वेबसाइट पर आपको जाना है। ये देखिए फिर सेटिंग में जाना है। सबसे ऊपर वाले वेबसाइट में ये नीचे दिया हुआ है सेटिंग, यहाँ पर क्लिक कर देना है। मोबाइल की सेटिंग ओपन हो जाएगी। अभी नीचे देखते हैं हमारा मॉडल, अबाउट डिवाइस में देखना है, मॉडल देख सकते हो और नीचे एंड्रॉयड वर्जन, एंड्रॉयड वर्जन तेरह है, मॉडल है ओप्पो का A18। ये देखिए अभी हमें क्या करना है, ऊपर जाना है। ऊपर लिखा है home screen and lock screen, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ क्लिक करने के बाद में लिखा हुआ होम स्क्रीन लेआउट, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। मोबाइल की होम स्क्रीन ओपन हो जाएगी। अभी हमारा FRP हुआ नहीं है, अभी एक और स्टेप करना है। यहाँ पर जाना है आपको मेन्यू में।
मेन्यू में जाने के बाद देखिए मेन्यू में जाना है, यहाँ पर लिखा हुआ है क्लोन फ़ोन। ये क्लोन फ़ोन वाले ऐप पर क्लिक कर देना है, ये ऐप ओपन कर देना है। इस वाले फ़ोन में अपने लिखना है this is the new device, यहाँ पर क्लिक कर देना है, अलाउ कर देना है और अदर एंड्रॉयड पर क्लिक कर देना है। एक क्यू आर कोड आएगा। अभी हमें एक दूसरा फ़ोन लेना है, कोई भी कंपनी का हो सकता है। हमने एक दूसरा फ़ोन लिया है, वहाँ पर प्ले स्टोर पर क्लोन फ़ोन करके एप्लीकेशन आएगा, प्ले स्टोर से आपको डाउनलोड करना है। हमने डाउनलोड कर दिया है। तो इस फ़ोन में अभी लिखना है this is the old device, यहाँ पर क्लिक कर देना है। इस फ़ोन से इस लॉक वाले फ़ोन की जो क्यू आर है उसको स्कैन कर देना है। दोनों को इस प्रकार से कनेक्ट कर देना है। दोनों को कनेक्ट कर दिया है। अभी जो भी एप्लीकेशन है इस फ़ोन की दूसरे फ़ोन में जो पुराने वाले फ़ोन में जो सिंक्रोनाइज बताएगी, जो एप्लीकेशन हमें क्लोन करनी है, बस एक बार स्कैन होने के बाद देखते हैं किस प्रकार से इस एप्लीकेशन को दूसरे फ़ोन में लेते हैं जो लॉक है उस वाले फ़ोन में। ये देखिए सबको डीसेलेक्ट कर देना है और ऐप्स पर जाना है। ऐप्स में से कोई भी एक आप ऐप सेलेक्ट कर सकते हो, ज़रूर नहीं कोई भी ऐप, कोई भी ऐप लिख सकते हैं। हम भारत पे एक ऐप करते हैं और नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं और फिर स्टार्ट माइग्रेशन पर क्लिक कर देते हैं। तो वो जो फ़ोन लॉक है उसमें एक ऐप एप्लीकेशन कॉपी हो जाएगा। एप्लीकेशन कोई भी ले सकते हो, स्पेसिफाइड कोई एप्लीकेशन नहीं है, नॉर्मल सा कोई भी एप्लीकेशन आप ले सकते हो। अब इसको डन कर देना है और जो जो बिना लॉक वाला फ़ोन है जिसको बाद में लिया था उसको हटा देते हैं। इस फ़ोन का काम हो गया है। अभी इस लॉक वाले फ़ोन में वापस देखते हैं, डन पर क्लिक कर देना है, फिर नेविगेशन ये यहाँ पर क्लिक कर देना है, नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है, ऊपर स्किप लिखा हुआ है स्किप पर क्लिक कर देना है, फिर वापस डन पर क्लिक कर देना है। हमारे फ़ोन की जो आ, स्क्रीन ओपन हो जाएगी। फिर स्किप पर क्लिक कर देना है, गेट स्टार्टेड पर क्लिक करते ही फ़ोन सीधा ओपन हो जाएगा, यानी अनलॉक हो चुका है। एक बार इसको आ, आ, सेटिंग में जाकर इसको आ, डाटा रीसेट कर लेते हैं, उसके बाद में पूरी तरीके से आपका फ़ोन हो जाएगा ओपन। सेटिंग में जाकर इसको डाटा इरेज कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा फ़ोन पूरा जीमेल लॉक अनलॉक हो चुका है। Thank you friends.